दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BSE and NSE ADDA में। इस वीडियो में हम एनालिसिस करेंगे ICICI Bank Ltd के स्टॉक के बारे में और देखेंगे कि हम इसे लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं या शॉर्ट टर्म के लिए बाय कर सकते हैं या फिर इसे हम दोनों के लिए बाय कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, उम्मीद है मुझे कि आप सभी लोग icici Bank के बारे में तो जानते ही होंगे, इसका इंट्रो देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये देश का बहुत ही प्रसिद्ध बैंक है, सभी लोगों को इसके बारे में पता होगा। चलिए अब देखते हैं इस वीडियो में कि दोस्तों icici Bank के पीई रेशियो है 26.29%, सेक्टर पीई की बात करते हैं तो 26.0% है, पीबी रेशियो की बात करें तो 2.89% है, अगर सेक्टर पीबी की बात करें 2.26 है। अगर डिविडेंड यील्ड देखते हैं तो 0.29% है, चूँकि बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन अगर सेक्टर डिविडेंड यील्ड देखें तो 0.55% है, यानी कि इसका सेक्टर डिविडेंड यील्ड थोड़ा सा ज़्यादा है और इसका डिविडेंड थोड़ा सा कम है। चलिए आप देख लेते हैं कि इसने कब बोनस दिया और कब शेयर स्प्लिट किए हैं। 2017 में बोनस बांटा था इसने वन इस टू टेन के रेशियो में और उसके बाद शेयर स्प्लिट हुए थे इसके 2014 में वन इस टू फाइव के रेशियो में। अब देख लेते हैं कैश डिविडेंड। दोस्तों 2021 में दो रुपये कैश डिविडेंड दिया, 2019 में एक रुपये कैश डिविडेंड, 2018 में डेढ़ रुपये, 2017 में ढाई रुपये और 2016 में पाँच रुपये कैश डिविडेंड। आप देख लेते हैं इसमें होल्डिंग्स। इसमें प्रमोटर्स होल्डिंग दोस्तों जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हो वो जीरो जीरो है लगातार पिछले कई वर्षों से। अब अगर हम लोग म्यूचुअल फंड्स होल्डिंग देखते हैं तो इसकी म्यूचुअल फंड्स होल्डिंग थी सितंबर 2020 में 27.07%, यही दिसंबर 2020 में हो गई 26.35%, फिर मार्च 2021 में हो गई 26.07% और फिर जून 2021 में हो गई म्यूचुअल फंड होल्डिंग 26.26%। अगर हम लोग अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस की होल्डिंग देखते हैं इस कंपनी में तो पंद्रह पॉइंट नवासी परसेंट है सितंबर में, फिर दिसंबर में हो गई पंद्रह पॉइंट पैंतालीस, फिर मार्च में हो गई है पंद्रह पॉइंट जीरो टू परसेंट और फिर जून 2021 में चौदह पॉइंट चौरासी परसेंट जो पिछले उससे थोड़ा सा कम हुई हैं। अगर हम लोग फॉरेन इंस्टीट्यूशंस होल्डिंग देखते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं इसमें फॉरेन इंस्टीट्यूशंस होल्डिंग लगातार ग्रोथ में है, यानी बाहरी लोगों को इस बैंक के ऊपर बहुत ही ज़्यादा अच्छा भरोसा है और लगातार उन्होंने इसमें अपनी होल्डिंग्स बनाई हैं। और अगर हम लोग म्यूचुअल फंड्स होल्डिंग देखते हैं तो वो भी लगभग सेम ही बनी हुई है, उसमें ज़्यादा कोई फ्लक्चुएशन नहीं हुआ है। तो यानी कि इस पर अब सभी लोगों का भरोसा बरकरार है, पूरे देश का भरोसा बरकरार है। देख लेते हैं फॉरेन इंस्टीट्यूशंस होल्डिंग पैंतालीस पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट सितंबर में थी, फिर दिसंबर में हो गई है इसकी सैंतालीस पॉइंट छियालीस परसेंट, फिर मार्च 2021 में सैंतालीस पॉइंट एट परसेंट हो गई, फिर जून 2021 में हो गई अड़तालीस पॉइंट ज़ीरो थ्री परसेंट। तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये थोड़ी थोड़ी सी फॉरेन इंस्टीट्यूशंस होल्डिंग जो है इंक्रीज हुई है इसमें सितंबर 2020 से जून 2021 के बीच में। अब रिटेल एंड अदर्स की होल्डिंग देख लेते हैं। तो रिटेल्स की होल्डिंग थी इसमें सितंबर 2020 में 11.35 परसेंट, यही दिसंबर 2020 में 10.74 परसेंट, फिर मार्च 2021 में 11.11 परसेंट, यही जून 2021 में दस पॉइंट सत्तासी परसेंट। चलिए आप देख लेते हैं फाइनेंस ट्रेंड। दोस्तों इसका फाइनेंशियल ट्रेंड तो बहुत ही अच्छा चल रहा है। इसमें लगातार 2018 से 2021 के बीच में कंटिन्यूसली थोड़ा थोड़ा सा प्रॉफिट जो है वो इंक्रीज़ होता जा रहा है। अगर आप अपने स्क्रीन में चार्ट में देख पा रहे हैं तो इसका रेवेन्यू 1.1 लाख करोड़ था 2018 में, फिर 2019 में 1.31, 1.5, फिर 1.61 हो गया। अगर हम लोग इसके नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो इसका 0.08 लाख करोड़ हो गया था 2018 में, 2019 में ये 0.04, फिर उसके बाद ये 2010 में, 2020 में हुआ है 0.1 लाख करोड़ और फिर 2021 में इसका हुआ है 0.18। दोस्तों 2019 और 2020 तो जैसा कि आप सभी जानते हैं ये कोरोना काल रहा है, इसमें किसी भी कंपनी ने बहुत ही अच्छा परफॉर्म नहीं किया है। लेकिन अगर इस टाइम में भी इतने ख़राब सिचुएशन में भी इसने इतना अच्छा रिजल्ट दिया है, यानी कि अपने प्रॉफिट को बरकरार रखा है, तो निश्चित तौर पर ही ये एक अच्छी कंपनी के तौर पर इसको देखा जा सकता है। चलिए अब देख लेते हैं कैश फ्लो स्टेटमेंट। दोस्तों इसके पास कैश फ्लो अगर हम देखते हैं तो 2020 में था सतहत्तर हज़ार छः सौ इक्यानवे पॉइंट तीस करोड़ का, और यही आपका हो गया है 2021 में एक लाख छत्तीस हज़ार तीन सौ सत्ताईस पॉइंट जीरो नाइन का। अब अगर हम लोग रिटर्न्स की बात कर लेते हैं तो दोस्तों इसका वन मंथ का रिटर्न दिखा रहा है seven point two eight percent, three month return fourteen point seven one percent और one year return ninety four point seven percent, three year return one two one point four one percent. अगर फाइव ईयर रिटर्न की बात करते हैं तो two hundred one two percent इसका रिटर्न रहेगा। अगर फोरकास्ट रेटिंग की बात करते हैं तो इसको 98 परसेंट मिला है फोरकास्ट रेटिंग में, यानी कि बहुत ही एक सुरक्षित स्टॉक है इन्वेस्टमेंट करने के लिए, इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से एक बहुत ही सुरक्षित स्टॉक है। दोस्तों जैसा कि ओवरऑल अगर हम बात करें इसके ये सभी फाइनेंशियल ट्रेंड और प्रॉफिट, रेवेन्यू और स्टेबिलिटी को और लगातार स्टॉक्स में हो रही बढ़ोतरी को, तो हम इस ये कह सकते हैं कि यह एक अच्छा स्टॉक साबित हो हो सकता है बैंकिंग सेक्टर का।
आप ये मौका जाने मत दें, आप इसे बाय कर सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए 850 के टारगेट को लेकर। ये बहुत ही जल्दी उम्मीद है कि 850 के टारगेट को छुएगा। तो अगर आप इस स्टॉक में बाय करना चाहते हैं तो 850 का टारगेट लेकर बाय करिए शॉर्ट टर्म के लिए। और जैसा कि मैंने कहा, लॉन्ग टर्म के लिए तो बहुत ही अच्छा इन्वेस्टमेंट रहेगा। दोस्तों, यह एक ऐसा प्राइवेट सेक्टर का बैंक है जिसमें पूरे देश का ही नहीं, विदेशों से भी बहुत ही ज़्यादा पैसा लगा हुआ है। तो ऐसा मत सोचिए कि ये डूबेगा या फिर ये नीचे गिरेगा। अगर आप किसी सेक्टर के टॉप लीडर के स्टॉक को चुनते हैं तो उसमें लॉस होने के बहुत कम चांसेस होते हैं। जैसा कि आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ, हमेशा ही फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर को लीजिए तो उसमें लॉस होने का चांसेस कम रहता है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं, icici Bank हो गया, एचडीएफसी बैंक हो गया और एसबीआई हो गया, ये सब ऐसे बैंक हैं जो बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, प्राइवेट बैंक्स हैं। और एसबीआई तो आप मानिए कि एक सिक्योर बैंक है ही, लो उसमें आपको मिल रहा है। एसबीआई लाइफ अगर आप बाय करते हैं तो फ्यूचर के लिए बहुत ही अच्छा इन्वेस्टमेंट होगा, क्योंकि अभी भारत के अंदर अपने यहाँ इंश्योरेंस उतना ज़्यादा प्रचलित नहीं हुआ है, तो आने वाले टाइम में एसबीआई लाइफ बहुत ही अच्छा रिटर्न देकर जाएगा। तो जैसा कि मैं कह रहा था कि अगर आप किसी सेक्टर के टॉप ब्रांड को यानी टॉप स्टॉक को पकड़ के चलते हैं तो उसमें लॉस होने का बहुत ही कम चांस रहेगा। और उन्हीं में से एक ये स्टॉक है, बैंकिंग सेक्टर का दमदार स्टॉक है। आप इसे फ्यूचर के लिए यानी दो साल या तीन साल के टारगेट के लिए भी बाय कर सकते हैं, आपका नुकसान नहीं होगा, बहुत ही अच्छा रिटर्न देकर जाएगा। और शॉर्ट टर्म के लिए आप इसे बाय कर सकते हैं 850 के टारगेट पर, चूँकि ये बहुत ही जल्दी अपने 850 के टारगेट को अचीव करेगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक अपना डीमैट अकाउंट नहीं खुलवाया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने ज़ीरोधा का लिंक किया है, वहाँ पर आप बहुत ही आसानी से घर बैठे सिर्फ एक घंटे के अंदर अपना डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, आप क्लिक करके वहाँ पर अपना प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। दोस्तों, फिर बहुत ही जल्दी आप सभी से मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।